कि बंगाल में क्या हो रहा है, सरेआम आम जनता को वहाँ मारा काटा जा रहा है। जो Mamata Banerjee से सहमत नहीं है, उनके पक्ष में नहीं है, उनमें अपना विश्वास नहीं रखता, Mamata Banerjee का सीधा कहना है कि उसे बंगाल में रहने का अधिकार नहीं है, या तो इसको मार दो या यहाँ से बंगाल छोड़ के भाग जाए। यह स्थिति बंगाल में बना के रखी है। तो सुप्रीम कोर्ट इसको देख रहा है, हाई कोर्ट भी देख रहा है, उसी हिसाब से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट अपना डिसीजन ले रहे हैं। ये बंगाल, मैं कह रहा हूं कि इस पर तुरंत राष्ट्रपति शासन लगना चाहिए। अगर ज़्यादा डिले किया गया तो वहाँ कुछ भी हो सकता है, क्योंकि वहाँ जनता त्राहिमाम कर रही है और केंद्र की तरफ देख रही है, राष्ट्रपति की तरफ देख रही है कि हमें आप बचाइए, नहीं हम इनके प्रकोप से बचने वाले नहीं हैं।
Mamata Banerjee जो west bengal में शासन चला रही हैं, अब इसको लेकर अब फिर से एक बार सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल लगाई गई है, जिसमें ये कहा गया है कि west bengal में अब राष्ट्रपति शासन लगा ही देना चाहिए और इसके लिए सुप्रीम कोर्ट को जल्द ही कोई फैसला लेना चाहिए।
बिल्कुल सरीन, आपने बहुत अच्छा जो मुद्दा होता है वो लिया है कि बंगाल की स्थिति इस टाइम इतनी दयनीय स्थिति है कि वहाँ ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये हिंदुस्तान का कोई प्रांत है या सीरिया अमन है। जिस तरह से आज वहाँ स्थिति है, देखने में तो ये लगता है कि ये हिंदुस्तान का कोई प्रांत नहीं है, क्योंकि वहाँ की जो शासक है सेम वो इस तरह से उस प्रदेश को चला रही है जैसे से अमन और सीरिया में लोग चलाते हैं। तो आपने देखा होगा कि चुनाव के तुरंत बाद बंगाल की स्थिति कितनी भयानक हुई, सरेआम वहाँ लोगों को मारा गया, उनके घर जलाए गए, और तो और छोड़िए आप वहाँ महिलाओं और लड़कियों के साथ कितना दुराचार हुआ है, मुझे अपने मुंह से कहने में भी शर्म आ रही है। और Mamata Banerjee के मुंह से एक शब्द नहीं निकला, एक शब्द नहीं कहा कि इस तरह का कृत्य करने वाले कौन लोग थे, इनको पकड़ा जाए, जल्दी से जल्दी इन पर एक्शन हो। एक शब्द नहीं कहा, ना ही उनकी पुलिस हरकत में आई, और पुलिस उनकी वही करती है जो Mamata Banerjee कहती हैं। तो आप सोचिए, और जब एक कोर्ट का आदेश, एक कोर्ट ने आदेश किया था CBI को कि इन नेताओं को गिरफ्तार किया जाए, ये इस केस में इन्वॉल्व हैं और पुराना केस था, तो CBI ने कोर्ट के आदेश का पालन करते हुए इन चार नेताओं को गिरफ्तार किया और गिरफ्तार करके अपनी ऑफिस ले गई जहां इन्वेस्टिगेशन करना था। मगर पीछे से जैसे ही ममता जी को पता कि ये ऐसा गिरफ्तारी हुई है, वो तुरंत CBI वो दफ्तर को जाके उन्होंने घेर लिया, और जब घेरा जाके तो पीछे से पूरी TMC वहां पहुंच गई। और वहां का क्या दृश्य है जो सारी मीडिया ने दिखाया है कि CBI दफ्तर पर पहली बार मैंने अपनी लाइफ में देखा है, शायद हिंदुस्तान ने भी पहली बार देखा होगा कि एक केंद्र की स्वतंत्र एजेंसी जो स्वतंत्र रूप से अपना कार्य करती है और जिसको सर्वोच्च एजेंसी माना जाता है, जब जिस चीज़ की कोई खोज नहीं कर पाता, कोई निर्णय नहीं कर पाता, तो वहाँ पर CBI भेजी जाती है। और उस CBI के दफ्तर पे ममता के गुंडों ने किस तरह से बर्बरता दिखाई, क्योंकि दफ्तर में पथराव किया, उसके सीधे दरवाजे तोड़े गए। और Mamata Banerjee जो अपने आप को कहती कि वहाँ की हम सीएम हैं, और वहाँ जाके उस ऑफिस को घेर के उन्होंने वहाँ धरना दिया और CBI अधिकारियों के ऊपर इतनी बुरी तरह से दबाव बनाया गया कि वो अपना काम नहीं कर पा रहे थे। तो ये बंगाल, मैं कह रहा हूँ कि इस पे तुरंत राष्ट्रपति शासन लगना चाहिए। अगर ज़्यादा डिले किया गया तो वहाँ कुछ भी हो सकता है, क्योंकि वहाँ जनता त्राहिमाम कर रही है और केंद्र की तरफ देख रही है, राष्ट्रपति की तरफ देख रही है कि हमें आप बचाइए, नहीं हम इनके प्रकोप से बचने वाले नहीं हैं। और Mamata Banerjee ने बिल्कुल वो रूप धारण कर लिया है कि जो एक का होता है उस तरह से बंगाल की जनता को वो परेशान करे।
एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल लगाई जा रही है कि राष्ट्रपति शासन लगना चाहिए west bengal में, दूसरी तरफ अगर हम Calcutta High Court की बात करें तो उसकी तरफ से भी फटकार लगाई गई है Mamata Banerjee को।
बिल्कुल, कोर्ट सब देख रहे हैं, कोर्ट के सामने है सारी स्थिति, चाहे हाई कोर्ट हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे जिला कोर्ट हो, वो सब स्थिति पूरी देख रहे हैं। उन्हें मालूम है कि बंगाल में क्या हो रहा है। सरेआम आम जनता को वहाँ मारा काटा जा रहा है। जो Mamata Banerjee से सहमत नहीं है, उनके पक्ष में नहीं है, उनमें अपना विश्वास नहीं रखता, Mamata Banerjee का सीधा कहना है कि उसे बंगाल में रहने का अधिकार नहीं है, या तो इसको मार दो या यहाँ से बंगाल छोड़ के भाग जाए। यह स्थिति बंगाल में बना के रखी है। तो सुप्रीम कोर्ट इसको देख रहा है, हाई कोर्ट भी देख रहा है, उसी हिसाब से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट अपना डिसीजन ले रहे हैं और लेना भी चाहिए इस पर बहुत सख्त। मैं तो ये कहूँगा कि राष्ट्रपति जी आपने बहुत देर कर दी, इतनी देर नहीं करना चाहिए। नहीं क्या आप सोच रहे हैं कि वहाँ आधा बंगाल खत्म हो जाएगा तब राष्ट्रपति शासन लगाओगे? राष्ट्रपति शासन आपको जल्दी से जल्दी लगा देना चाहिए। ऐसी वहां की सीएम को तुरंत बर्खास्त करके उस, उसके ऊपर मुकदमा तो हो ही चुका है, उस पे जो है ना 302 के मुकदमे लगा के उसे जेल में डालना चाहिए। तुरंत जो है ना राष्ट्रपति को इस पे एक्शन लेना चाहिए।
यहाँ पर यह भी बात है कि Mamata Banerjee जिस तरीके का राज west bengal में चला रही हैं और जो भी नीतियां उनके द्वारा अपनाई जा रही हैं उससे पूरा देश वाकिफ है। देश विदेशों में भी इन सारी चीज़ों को लेकर आंदोलन किया जा रहा है। सवाल यहाँ पर यह भी है कि कल जब Calcutta High Court की तरफ से तमाम तरीके की फटकार Mamata Banerjee को लगाई जा रही थी तो उसके बाद Congress के जो वरिष्ठ वकील हैं अभिषेक मनु सिंघवी, वो किस तरीके से बचाने की कोशिश कर रहे थे Mamata Banerjee को और तमाम झूठे दावे भी कर रहे थे।
है सेरिन जी, एक आपने कहावत सुनी होगी कि चोर चोर मोसियाते भाई, तो मनु सिंघवी और Congress ये भी सेम उसी श्रेणी की है जो Mamata Banerjee जिस कदमों पे चल रही हैं, जिस रास्ते पे चल रही है, Congress भी उसी रास्ते पे चल चुकी है और आज भी वही है। Congress भी इस देश की हितैषी नहीं है, वो भी इस देश में अराजकता फैलाने में विश्वास रखती है, हिंदू मुसलमान कराने में विश्वास रखती है, दंगे फसाद कराने में विश्वास रखती है। और अब Congress ये चाह रही कि कैसे भी हिंदुस्तान में एक अच्छा शासन है, एक अच्छा प्रधानमंत्री है, तो उसको जो है ना रोका जाए, उसकी जो है छवि धूमिल की जाए, ये Congress चाह रही है। अरे मनु सिंघवी, तुम जैसे वकीलों को शर्म आना चाहिए, तुम सुप्रीम कोर्ट के वकील होके और इस तरह की दलीलें दे रहे हो जो तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा। दुनिया देख रही है कि Mamata Banerjee बंगाल में नरसंहार करा रही हैं और आप उनके ऊपर जो है ना उन्हें बचाव में उतरे हुए। शर्म आना चाहिए ऐसे। मैं इन ऐसे वकील, देश के वकीलों को वकील बिल्कुल नहीं मानूंगा। मैं तो ये कहूंगा ये देशद्रोही हैं और इनके ऊपर भी एक्शन जनता को लेना चाहिए।
Mamata Banerjee की जो चीज़ें हैं, जो जैसे कि मैंने आपको जिक्र किया कि जो प्रशासन उन्होंने west bengal में मचा रखा है और जिस तरीके से वो कृतियों को अपना रही हैं, इसको लेकर अब CBI की तरफ से भी ये मांग की गई है कि जो पूरा केस जो चल रहा है Mamata Banerjee के ऊपर Narada स्टिंग ऑपरेशन को लेकर जो एफआईआर हुई है, इनके चार नेताओं की जो गिरफ्तारी हुई है उसको लेकर आज फिर से हाई कोर्ट में केस चलेगा, सुनवाई होगी। पर CBI ने कहा है कि ये मामला Calcutta High Court से किसी और कोर्ट में ट्रांसफर होना चाहिए, क्योंकि CBI को यहाँ तक पता है कि कोई ना कोई दबाव बनाने की कोशिश करेंगी Mamata Banerjee.
बिल्कुल बहुत सत्य है। CBI ने जो कोर्ट को लिखा है, बताया है, यह सत्य है कि Mamata Banerjee बंगाल में इस जांच को निष्पक्ष होने ही नहीं देंगी, क्योंकि वहां पर उनकी तानाशाही है, उनकी पूरी पार्टी तानाशाही करती है, उनके गुंडे वहां पाले हुए हैं। वो जब आप सोचिए CBI के दफ्तर का घेराव कर सकती है, पथराव कर सकती है, तो वो क्या नहीं कर सकती। तो CBI ने जो सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि ये जांच बाहर ले जाइए, तो बहुत अच्छा किया है, क्योंकि बंगाल में रह के ये जांच कभी संपूर्ण रूप से जो है ना एक पारदर्शिता होना चाहिए, वो हो ही नहीं सकती है।
यहाँ पर जो धरना प्रदर्शन की आपने जिक्र किया कि CBI के ऊपर दबाव बनाने के लिए CBI के अधिकारियों को धमकी दी जाती है, सीआरपीएफ के ऊपर पत्थर बरसाए जाते हैं, पर उसके बावजूद भी Congress के नेता मनु सिंघवी ये कहते हैं कि वो तो गांधीवाद वाला प्रोटेस्ट था।
कांग्रेसी नेता तो कुछ भी कह सकते हैं, इनकी तो इस तरह आप दुनिया जानती है। इन्हीं के एक नेता थे मणिशंकर अय्यर, वो पाकिस्तान में जाके सपोर्ट मांगते थे, वहां पाकिस्तान में गए और पाकिस्तान के अलगाववादियों के साथ बैठ के मणिशंकर अय्यर ने कहा था कि भारत में चुनी हुई सरकार Narendra Modi की, उसको हटाइए और मुझे लाइए। तो इनकी सोच तो कांग्रेसियों की सामने आती है कि ये देश विरोधी है। और इस देश को अगर सत्यता तो ये है कि भारत को सबसे ज्यादा अगर क्षति किसी ने पहुंचाई है तो वो Congress पार्टी ने। पैंसठ साल जिस पार्टी ने राज्य किया हो इस देश पे, आज उस देश की ये हालत, ये हालत कर रखी है। तो ये है कि ये पार्टी देशद्रोह पे चल रही है, इन्हें सिर्फ देश में सत्ता चाहिए, सत्ता, और सत्ता के लिए ये पार्टियां देश को बेचना पड़े तो वो भी बेच देंगी, देश में नरसार करना पड़े तो बिल्कुल करा देंगी, मगर ये सत्ता चाहिए, कैसी भी चाहिए। तो इस देश की जनता को सोचना पड़ेगा कि इन पार्टियों को सत्ता से दूर रखोगे तभी आपका देश बचेगा, नहीं आपका देश सुरक्षित नहीं है।
राज्यपाल जो है west bengal के Jagdeep Dhankhar, उनको लेकर उनको भी सारी स्थितियां वहां पे दिख रही हैं और वो भी इन सारी स्थितियों को सुधारने के लिए कई बार प्रयास कर चुके हैं। Mamata Banerjee से कई बार उन्होंने उन्हें धमकाया भी है, अपील भी की गई है। उसके बाद Mamata Banerjee ऐसा लग रहा है कि दिन प्रतिदिन बौखलाती जा रही हैं। अब Mamata Banerjee चाहती हैं कि राज्यपाल को बदल दिया जाए और उसी के लिए उन्होंने प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति को चिट्ठी लिख दी है।
क्या होता है शहरीन, राष्ट्रपति के बाद प्रांत में एक गवर्नर होता है और गवर्नर वहां पर जो है ना उस प्रांत में उस सरकार में राष्ट्रपति का प्रतिनिधित्व करता है। तो जब वहाँ स्थिति अगर इस तरह की हो, सरकार ठीक काम ना कर रही हो, कानून व्यवस्था ठीक ना हो, लॉ एंड ऑर्डर ठीक से ना चल रहे हो, तो राज्यपाल है उसका ये कर्तव्य बन जाता है कि वहाँ की व्यवस्था को ठीक कराए और नहीं फिर भी ठीक नहीं होती है सीएम को कहे कि ठीक करे, कानून व्यवस्था को सही लाए, वहाँ की जनता की जान माल की रक्षा करना, ये सब राज्यपाल का भी दायित्व है। और फिर भी अगर राज्यपाल के कहने अनुसार अगर व्यवस्था नहीं सुधरती है तो राज्यपाल सिफारिश करता है किसको, सीधा राष्ट्रपति को कि स्थिति यहाँ की सुधरने वाली नहीं है और यहाँ राष्ट्रपति शासन लगना चाहिए। तो वो राज्यपाल माननीय धनखड़ जी है जो west bengal के बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अगर वहाँ धनखड़ जी नहीं होते तो बंगाल में जितनी हत्या हुई है हो सकता है इससे चार गुनी ज़्यादा हत्या और हो जाती।
धन्यवाद।